ओम, शान्ती, मनोबल एवं मन्सा स्यवा 208, शान्ती की शक्ती के साधन, शुब भावना, स्रेष्ट भावना की विविद विशेष्टाएं हम देख रहे हैं, आज हम पांत्मी विशेष्टा देखेंगे, स्रेष्ट भावना की विविद विशेष्टाएं, स्रेष्ट भावना की विविद विशेष्टाएं कोन सी हैं, नमबर एक, स्रेष्ट भावना द्वारा, किसी भी आत्मा के संशे बुद्धी को भावना अत्मक बुद्धी बना सकते हैं, उसकी बुद्धी डाउटफूल है उसके doubt को remove कर सकते हैं स्रेष्ट भावना के बारा जिसके मन में doubts बने हुए हैं यदि हम उस आत्मा के प्रती स्रेष्ट भावना एक रखे तो उसके doubt भी दूर हो सकते हैं नमबर दो स्रेष्ट भावना से किसी भी आत्मा का व्यर्थ भाव परिवर्तन कर सकते हैं, समर्थ बना सकते हैं नमबर तीन, स्रेष्ट भाव द्वारा किसी भी आत्मा के सोभाव को भी हम बदल सकते हैं, ये स्रेष्ट भावना का हम समद रहे हैं, विशेष्टा क्या है स्रेष्ट भावना की शक्ति द्वारा, आत्मा की भावना के फल की अनुभूती करा सकते हैं, उसको मैसूस होगा, कि ये भावना है इसका ये पल है मलब हमें क्या पल मिलेगा यदि हम अपने जीवन में इस परकार के विचार रखे इस परकार से परिवर्तन लाएं तो हमारे जीवन में मलब क्या परिवर्तन आएगा ये भी उसे अनभव हो सकता है नमबर पाथ स्रेष्ट भावना द्वारा भगवान के समीप ला सकते है उस आत्मा को बाबा का बच्चा बना सकते है नमबर चे स्रेष्ट भावना किसी आत्मा के भाग्य की रेखा बदल सकते है स्रेष्ट भावना किसी आत्मा के भाग्य की रेखा बदल सकते है नमबर साथ स्रेष्ट भावना हिमत हीन आत्मा को हिमत वान बना देती है ये साथ जो पार्ट हैं ये 28 जन्वरी 1985 को बाबा ने बताये थे अच्चा ओम शांते और विश्दार से जानने के लिए प्रजा पिता ब्रमा कुमारी इश्वरी विश्वरी द्याले के किसी भी सिवा केंद्र पर समपर करे और यदी कोई प्रशन है तो 9213106986 पर के वल टेलिग्राम करे 9650692270 पर के वल पोन करे वर्श्व करे पोन नहीं ओम शान